जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज हम लोग देखेंगे करंट अफेयर का जो हम लोग प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं तो उसका पार्ट थ्री देखेंगे। जो दो तक था हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। दो तक जो प्रैक्टिस सेट था उसमें हम लोगों ने 200 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया था। और आज जो हम लोग देखेंगे तो 201 से लेकर 203 तक प्रश्नों को देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो आपका प्रश्न है इसमें प्रैक्टिस सेट वाइज नहीं दिया गया है। इसमें आपको एक ही जगह पर आपको प्रैक्टिस सेट में 845 प्रश्नों को डाल दिया गया है, तो हम लोग उसी को सौ सौ करके आपने पार्ट वाइज हम लोग देख रहे हैं। ठीक, चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। यहाँ से हम लोग का जो 201 से प्रश्न है, यहाँ प्रश्न हम लोग का है कि आईसीसी द्वारा जून 2021 को जारी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रैंकिंग में किस महिला खिलाड़ी को यहाँ पर प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है शेफाली वर्मा को। राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए 202 नंबर हम लोग का है कि निम्नलिखित में से किस संस्था ने एमएसएमई के लिए श्वास और आरोग्य ऋण योजना की शुरुआत की है? तो ये श्वास और आरोग्य ऋण योजना का जो शुरुआत किया गया है वह सिडबी के द्वारा किया गया है। राइट आंसर यहाँ पर आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए तीसरे नंबर है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा ऑक्सीजन संकट के निपट ऑक्सीजन संकट से निपटने के लिए ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम शुरू की गई है? तो यह ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम जो शुरू की गई है यह शुरू किया गया है भारतीय नौसेना के द्वारा। अगला प्रश्न है चार नंबर है कि किस देश के राष्ट्रपति को अफ्रीका का सर्वोच्च पुरस्कार इब्राहिम प्राइज से सम्मानित किया गया? तो इब्राहिम प्राइज से जो सम्मानित किया गया वह सम्मानित किया गया है नाइजर के प्रधान, यहाँ पर नाइजर के राष्ट्रपति को। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में सिप्री द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2016 से 20 के दौरान दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन सा है? तो दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक जो देश है वह है आपका यूएसए है। ठीक, राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला पॉइंट देखिए यहाँ पर हम लोग का है कि लेबी इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें भारत का स्थान यहाँ पर छियासीवां स्थान प्राप्त हुआ है। अगला पॉइंट है कि किस भारतीय राजनेता को ग्लोबल एनर्जी एंड एनवायरनमेंट यहाँ पर लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो यह जो सम्मानित किया गया है यह आपको नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया है। किससे? Global energy and environment leadership award से सम्मानित किया गया है। अगला पॉइंट है हम लोग का कि किस राज्य सरकार के द्वारा मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना की शुरुआत की गई है? तो मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना की जो शुरुआत की गई है यह महाराष्ट्र सरकार के द्वारा किया गया है।
अगला पॉइंट है कि बीमा के क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश निवेश की सीमा उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितना किया गया? तो उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर आपको जो किया गया है वो चौहत्तर प्रतिशत किया गया है। राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला पॉइंट है कि 2020-21 के आर्थिक सर्वेक्षण का थीम क्या था? तो आर्थिक सर्वेक्षण का जो थीम था वह थीम था सेविंग लाइट्स एंड लाइवलीहुड। क्या था? सेविंग लाइट एंड लाइवलीहुड, ये जो था ये 2021 का आर्थिक सर्वेक्षण का थीम था। चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस देश के किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया गया? तो पद्म विभूषण से जापान के पूर्व प्रधानमंत्री को सम्मानित किया गया। अगला पॉइंट जो हम लोग का है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की अगुवाई में कोवैक्स योजना के तहत मुफ्त कोविड टीके को प्राप्त करने वाला पहला देश कौन बना? तो पहला देश की बात करें तो वह घाना बना है। कौन बना है? घाना। अगला पॉइंट हम लोग का है कि हाल ही में कौन देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है? तो सबसे कम उम्र की पायलट यहाँ पर ऐसा अजीज को बनाया गया है। राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न जो हम लोग का है कि हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा भूमि से जुड़े विवादों को कम करने के लिए 16 अंकीय यूनिकोड जारी किया गया? तो 16 अंकीय यूनिकोड जो जारी किया गया भूमि को विवादों को ख़त्म करने के लिए यानी कि कम करने के लिए, तो यह जारी किया गया है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है कि विदेशी निवेश को आकर्षित करने के उद्देश्य से हाल ही में किस देश के द्वारा नई नागरिकता नीति लागू की गई? तो नई नागरिकता नीति जो लागू किया गया है यह संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा लागू किया गया है। अगला पॉइंट है कि Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2020-21 का खिताब किस टीम ने जीता? तो यह टी जो जीता गया यह आपको तमिलनाडु टीम के द्वारा जीता गया। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि वर्ष 2021 में दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन कर्नाटक में किया जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि पराबैंगनी किरणों से मेट्रो कोच को सैनिटाइज करने वाली भारत की पहली मेट्रो सेवा कौन बनी है? तो यह जो मेट्रो सेवा बनी है यह बनी है लखनऊ मेट्रो। ठीक, आपको याद रखना है, पराबैंगनी किरणों से मेट्रो कोच को सैनिटाइज करने वाली पहली यहाँ पर भारत की पहली मेट्रो सेवा लखनऊ मेट्रो। अगला पॉइंट हम लोग का उन्नीस नंबर प्रश्न है कि हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो फूल प्रसंस्करण केंद्र की जो स्थापना की जाएगी यह किया जाएगा कर्नाटक में।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि आर्द्र भूमि के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए भारत का पहला केंद्र किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला केंद्र जो स्थापित किया जाएगा वह चेन्नई में स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि मित्रा स्कीम की शुरुआत किस क्षेत्र के लिए की गई है? तो मित्रा जो मित्रा स्कीम का जो शुरुआत है यह शुरुआत है टेक्सटाइल, यहाँ पर टेक्सटाइल के लिए जो है टेक्सटाइल के क्षेत्र के लिए यह की गई है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि किस कंपनी का आईपीओ इंडियन पब्लिक ऑफिसर जारी किया जाएगा? तो यह जो जारी किया जाएगा यह एलआईसी के द्वारा, एलआईसी को जारी किया जाएगा। ठीक, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला जो प्रश्न हम लोग का है कि उत्तराखंड में, यहाँ पर उत्तराखंड में ग्लेशियर टूटने से 520 मेगावाट की तपोवन विष्णु, यहाँ पर विष्णुगुण विष्णुगांड परियोजना क्षतिग्रस्त हो गई, यह किस नदी पर निर्मित है? तो आपको बताना है कि देखिए तपोवन जो विष्णु विष्णुगांड परियोजना है यह क्षतिग्रस्त हो गया, यह किस नदी पर स्थित है? यह उत्तराखंड में है, यह तो सही है, लेकिन यह किस नदी पर है? तो यह आपको धौली गंगा नदी पर है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि जापान का सॉरी जापान द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर विकसित किया गया जिसका नाम है, तो जिसका नाम क्या है? उसका नाम है यहाँ पर आपका फुगाकू नाम है। क्या नाम है उसका? फुगाकू। राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का है कि किस देश ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत की है? तो हरित पहल का जो शुरुआत किया गया है यह शुरुआत आपको सऊदी अरब के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है कि किस अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष विज्ञान दूरबीन जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप विकसित किया है? तो यह जो विकसित किया गया है यह नासा के द्वारा विकसित किया गया है। अगला पॉइंट हम लोग का है कि किस राज्य सरकार ने आयुष्मान भारत योजना के तहत गोल्डन कार्ड बनाने का निर्णय लिया? तो गोल्डन कार्ड जो बनाने का निर्णय लिया गया है यह लिया गया है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न है कि संस्कृत संस्कृति एवं पर्यटन मंत्रालय द्वारा हाल ही में ग्यारहवां राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया जा किया यहाँ पर आयोजन किस राज्य में किया गया? ठीक, यहाँ पर पूछा जाए कि ग्यारहवां जो राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव इसका आयोजन किस राज्य में किया गया? तो यह आयोजन पश्चिम बंगाल में किया गया।
अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है कि कौन सी भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में यहाँ पर दस हज़ार दस हज़ार रन बनाने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई है? तो वह है आपका मिताली राज। अगला पॉइंट है, खेलो इंडिया विंटर गेम्स में कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश प्रथम स्थान पर रहा? तो यहाँ पर प्रथम स्थान पर जम्मू कश्मीर रहा है। ठीक, चलिए अगला जो प्रश्न है कि किस राज्य में जलाभिषेक जल संरक्षण अभियान शुरू किया गया? तो जलाभिषेक जल संरक्षण अभियान जो शुरू किया गया यह आपको मध्य प्रदेश में शुरू किया गया। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में होशंगाबाद शहर का नाम परिवर्तन कर क्या रखने की घोषणा की है? तो होशंगाबाद होशंगाबाद जो शहर का नाम परिवर्तन करके नाम रखने का निर्णय लिया गया है वह नर्मदापुरम लिखा गया है। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस देश ने दुनिया के दुनिया के पहले ऊर्जा द्वीप निर्माण करने की घोषणा की? तो पहला ऊर्जा जो द्वीप है डेनमार्क बनाने की ये जो घोषणा की है, ठीक, निर्माण करने का घोषणा किया है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन के कारण वर्ष 2020 को वर्थ ईयर ऑन राउंड रिकॉर्ड, यहाँ पर worth year of year on record घोषित किया? तो यह जो घोषित किया गया है विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा घोषित किया गया है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस देश ने वर्ष 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो 2030 तक जो घोषणा करने का यहाँ पर जो स्थापित करने का जो घोषणा किया है, यह घोषणा किया गया है दक्षिण कोरिया के द्वारा। अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा कोविड फतह अभियान की शुरुआत की गई? तो कोविड फतह जो इसका शुरुआत है पंजाब के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न हम लोग का कि स्टार लिंक परियोजना के तहत गूगल क्लाउड ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के साथ समझौता किया? तो यह जो समझौता किया गया है स्पेस एक्स के साथ समझौता किया गया। राइट आंसर ये हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट हम लोग का कि हाल ही में सऊदी अरब को पीछे छोड़ते हुए कौन सा देश भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्ति आपूर्तिकर्ता बन गया है? तो सऊदी अरब को पीछे छोड़कर यहाँ पर बात हो रही है तो यह अमेरिका बन गया है। राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला पॉइंट देखिए जाए हम लोग का कि हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने देशभक्ति बजट पेश किया? तो देशभक्ति जो बजट पेश किया गया यह किया गया है दिल्ली के द्वारा।
अगला पॉइंट है Dada Saheb Phalke international film festival awards 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो यह जो प्रदान किया गया तन्हाजी द अनसंग वॉरियर को यहाँ पर जो है प्रदान किया गया। राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट इकतालीस नंबर जो प्रश्न है कह रहा है कि कौन सी संगठन हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 का सह सह यहाँ पर सह आयोजक बना है? तो सह आयोजक जो बना है यहाँ पर इन्वेस्ट इंडिया बना है। ठीक, राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला पॉइंट देखा जाए कि हाल ही में किस संस्थान ने कोविड नाइन्टीन संकट के प्रति भारत की प्रतिक्रिया को मजबूत करने के लिए राष्ट्रीय स्वरूप प्राधिकरण के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो यह हस्ताक्षर किया गया है आईआईटी दिल्ली के द्वारा। एक राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला जो पॉइंट हम लोग का है कि बदलाव हमसे है नामक एक एकीकृत विपणन संचार अभियान किस संगठन द्वारा शुरू किया गया? तो बदलाव हमसे है यह जो शुरू किया गया है, यह शुरू किया गया है यहाँ पर A U small finance bank के द्वारा। राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट है कि आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में किस शहर को वाटर प्लस घो-, शहर घोषित किया? तो वाटर प्लस शहर जो घोषित किया गया है इंदौर मध्य प्रदेश को घोषित किया गया है। ठीक, अगला प्रश्न हम लोग का है कि यूनिकॉर्न कंपनी बनाने वाला, यहाँ पर यूनिकॉर्न है यूनिफॉर्म नहीं है, यूनिकॉर्न कंपनी बनाने वाला पहला भारतीय क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कौन सा है? तो क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज जो है वह एक्सचेंज है आपका क्वाइन डी सी एक्स। कौन सा है? Coin D C X. Right answer A हो जाएगा। अगला पॉइंट देखा जाए यहाँ पर हम लोग का प्रश्न है कि हाल ही में किस वित्तीय संस्थान ने निम्नलिखित आय वर्ग के उद्यमियों को ऋण प्रदान करने के लिए एक डिजिटल मंच डिजिटल प्रयास, यहाँ पर एक डिजिटल मंच है जिसका नाम है डिजिटल प्रयास लॉन्च किया। तो यह जो लॉन्च किया गया है यहाँ पर सिद-, यहाँ पर सिडबी के द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक, राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि एक करोड़ फास्टैग उपयोग उपयोगिता उपयोगकर्ताओं को पंजीकृत करने वाला भारत का पहला बैंक कौन सा है? तो भारत का पहला बैंक जो है वह है आपका पेटीएम पेमेंट्स बैंक। ठीक, पेटीएम पेमेंट्स बैंक। अगला पॉइंट है कि ओडिशा के गोला गोपालपुर के विरासत तट बंदरगाह का दौरा करने वाला पहला भारतीय नौसेना का जहाज कौन सा है? तो वह जो जहाज है वह I N S खंजर है। ठीक, यहाँ पर प्रश्न है कि ओडिशा के गोलापुर के विरासत तट बंदरगाह का जो दौरा करने वाला भारतीय नौसेना जहाज यहाँ पर कौन सा है, पहला पूछा गया है, तो I N S खंजर।
अगला प्रश्न है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम के द्वारा आविष्कार को पेटेंट, यहाँ पर पेटेंट देने वाला दुनिया का पहला देश कौन है, कौन सा है? तो दुनिया का पहला देश है दक्षिण अफ्रीका। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस राज्य के ए आई गेम चेंजर अवार्ड 2021 जीता है? तो ए आई जो गेम चेंजर अवार्ड 2021 जीता गया है वह जीता गया है यहाँ पर तेलंगाना के द्वारा। चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में राष्ट्रीय पर्वतारोहणी, यहाँ पर पर्वतारोहण दिवस किस तिथि को मनाया गया? तो राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस जो है वह 1 अगस्त को मनाया गया। अगला पॉइंट है कि हाल ही में लेबनान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो लेबनान के नए प्रधान की बात, प्रधानमंत्री की बात करें तो वह नजीब मिकाती बने हैं। ठीक, अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस खेल से संबंधित भारत के पूर्व खिलाड़ी नंदू नाटेकर का 88 वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो नंदू नाटेकर ये किस खेल से संबंध रखते थे? तो वह जो संबंध रखते थे बैडमिंटन से। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में कौन अनुवांशिक के रूप से संशोधित गोल्डन राइस के उत्पादन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बना है? तो गोल्डन राइस के उत्पादन को जो मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है वह है आपका फिलीपींस। चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में कौन दिल्ली के नए कमिश्नर बने हैं? यहाँ पर हाल ही में दिल्ली के नए कमिश्नर कौन बने हैं? तो वह बनाया गया है राकेश अस्थाना को। ठीक, राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्रतिवर्ष विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस जो मनाया जाता है वह आपको 28 जुलाई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो हाल ही में जो कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री की बात करें तो वह बने हैं आपके बसवराज बोम्मई। कौन बने हैं? Basavaraj Bommai. Right answer C हो जाएगा। अगला जो प्रश्न हम लोग का है कि प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस 28 जुलाई को मनाया जाता है। अगला जो पॉइंट है कि हाल ही में कौन नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं? तो नए महानिदेशक जो नियुक्त किए गए हैं वो नसीर कमल नियुक्त किए गए हैं। ठीक, नागरिक यहाँ पर प्रश्न है कि हाल ही में कौन जो नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं? तो नसीर कमल।
अगला पॉइंट है कि हाल ही में कौन ड्रिंक फ्रॉम टैप प्रोजेक्ट शुरू करने वाला भारत का पहला शहर बना है? तो ड्रिंक फ्रॉम टैप टैप जो है प्रोजेक्ट शुरू करने वाला राज्य है, वह राज्य है आपका पुरी उड़ीसा। ठीक, यहाँ पर पूछा है भारत का पहला शहर पूछा जा रहा है तो पुरी जो कि है उड़ीसा में। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में किस राज्य में स्थित रंपा मंदिर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर में शामिल किया? तो रमपप्पा, यह जो रमप रमपप्पा मंदिर है यह किस राज्य में पूछा गया है? तो यह है आपका तेलंगाना में। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष किस तारीख को सीआरपीएफ सीआरपीएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो सीआरपीएफ का जो स्थापना दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष सत्ताईस जुलाई को मनाया जाता है। अगला पॉइंट है कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में शिक्षा के क्षेत्र में आपदा प्रबंधन को अनिवार्य विषय बनाने की घोषणा की है? तो यह जो घोषणा किया गया है उड़ीसा के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन भारतीय कारोबारी अबू धाबी के सर्वोच्च कारोबारी बोर्ड आईडीसीसीआई के उपाध्यक्ष बने हैं? तो यह बने किनको बनाया गया है? यहाँ पर बनाया गया है यूसुफ अली को। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखा जाए, प्रश्न है कि टोक्यो ओलंपिक में किस देश की खिलाड़ी यंग किसान ने, यहाँ पर यंग किस यंग कियांग है, यहाँ पर यंग कियांग ने पहला स्वर्ण पदक जीता। तो यह जीता गया किस देश की खिलाड़ी है? यह चीन की खिलाड़ी है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय खेल सम्मान में किसे वर्ष 2019 के लिए सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी का पुरस्कार मिला? तो यह पुरस्कार मिला है प्रमोद भगत को। ठीक, राइट आंसर सी हो जाएगा। यहाँ पर दिव्यांग खिलाड़ी पुरस्कार की बात हो रही है तो वो प्रमोद भगत को दिया गया। अगला पॉइंट हम लोग का है कि प्रति वर्ष पूरे भारत में कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो कारगिल विजय दिवस यह मनाया जाता है आपको 26 जुलाई को। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत की सबसे उम्रराज, यहाँ पर उम्रदराज छात्र भागीरथी अम्मा का कितने वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो इनका जो निधन हुआ यह निधन 107 वर्ष की आयु में हुआ। अगला प्रश्न देखा जाए, प्रश्न हम लोग का है कि हाल ही में ए आई डबल एफ यानी कि ए आई एफ एफ महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2020-21 पुरस्कार किसे दिया गया? तो यह पुरस्कार यहाँ पर न्यांगेम बाल देवी को दिया गया है। यहाँ पर न्यांगेम बाल देवी को यहाँ पर राइट आंसर बी हो जाएगा। थोड़ा सा ये धुंधला हो गया है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में किसे आई ए I double F पुरुष फुटबॉलर, यहाँ पर महिला की बात हो रही थी और यहाँ पर पुरुष फुटबॉलर ईयर दो ईयर द ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस का पुरस्कार मिला है। तो पुरुष में जो यहाँ पर पुरस्कार दिया गया है वह दिया गया है संदेश झिंगन को, ठीक। चलिए अगला पॉइंट है कि प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसार यहाँ पर प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय प्रसारण दिवस जो आपको मनाया जाता है यह मनाया जाता है आपका तेईस जुलाई को, ठीक। चलिए अगला पॉइंट देखा जाए प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मस्तिष्क दिवस की जो बात करें तो यह 22 जुलाई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि हाल ही में किस शहर में दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री पुल खुला है? तो यह जो पुल खुला है किस देश में खुला है पूछा जा रहा है। तो यह आपको एम स्टर्न्स में, यहाँ पर एम स्टर्ड में खोला गया है, ठीक। राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन हैती के नए प्रधानमंत्री बने हैं? हैती एक देश है और यहाँ के नए प्रधानमंत्री किनको बनाया गया है? तो यहाँ पर एरियल हेनरी को बनाया गया है। अगला पॉइंट है कि किस देश को हाल ही में वर्ष 2032 के ओलंपिक खेलों की मेज़बानी मिली है? तो 2032 का जो मेज़बानी करेगा वह ऑस्ट्रेलिया करेगा, ठीक। चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में कौन पेरू के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो पेरू के नए राष्ट्रपति जो बनाया गया वो पेड्रो, यहाँ पर पेड्रो क्रिस्टिलो को बनाया गया, क्रिस्टिलो को राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला जो पॉइंट यहाँ पर हम लोग का है, यह थोड़ा सा इस प्रश्न हम लोग का यहाँ पर सतहत्तर नंबर है कि हाल ही में किस संस्थान ने ऑक्सीजन को बचाने हेतु एमलेक्स नाम की ऑक्सीजन यहाँ पर राशनिंग उपकरण विकसित किया है। यहाँ पर राशनिंग है, ऑक्सीजन राशनिंग उपकरण जो विकसित की है तो यह किसके द्वारा? आईआईटी रोपड़ के द्वारा यह विकसित किया गया। अगला पॉइंट है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में किस शहर में भारत का पहला भारतीय विरासत संस्थान बनाने की फैसला किया है? तो यह जो किया है फैसला नोएडा में बनाने का फैसला किया है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि हाल ही में आईओसी के नए, यहाँ पर आईओसी में यहाँ पर हाल ही में आईओसी ने किस राज्य में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र लगाने की घोषणा की है? तो ग्रीन हाइड्रोजन जो संयंत्र लगाने का घोषणा किया गया है वह उत्तर प्रदेश में किया गया है।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में ब्लैक, यहाँ पर ब्लैक चेन तकनीकी का उपयोग कर शैक्षणिक दस्तावेज जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो वह भारत का पहला राज्य महाराष्ट्र है। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में कौन एचसीएल कंपनी के नए प्रबंधक निवेश यहाँ पर निदेशक बने हैं? तो एचसीएल कंपनी के जो नए प्रबंधक निवेदक निवेदक नि, क्या बोलते हैं निदेशक बने हैं वह बनाया गया है सी विजय कुमार को। राइट आंसर सी हो जाएगा, राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का बिरासी नंबर प्रश्न है कि हाल ही में किस पूर्व गोलकीपर को मरणोपरांत मोहन बागान रत्न, यहाँ पर यह रत्न का नाम है मरणोपरांत मोहन बागान रत्न सम्मान से सम्मान दिया गया है? तो यह दिया गया है यहाँ पर शिवाजी बनर्जी को। अगला प्रश्न किया प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस कब मनाया? देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो शतरंज दिवस मनाया जाता है यह सत्रह जुलाई को मनाया जाता है। सत्रह जुलाई को नहीं जी, ये आपको मनाया जाता है बीस जुलाई को। ठीक, यहाँ पर थोड़ा सा राइट आंसर कर लीजिएगा, ये बीस जुलाई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना, यहाँ पर किसान मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना की शुरुआत की है? तो इसका जो शुरुआत किया गया है राजस्थान राजस्थान सरकार के द्वारा शुरुआत किया गया है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी श्रम विभाग की सॉलिसिटर, यहाँ पर क्या है सॉलिसिटर बनी है। ठीक है, यहाँ पर सॉलिसिटर बनी है, तो यह जो बनी है सीमा नंदा। कौन बनी है? सीमा नंदा। अगला पॉइंट है कि कान्स फिल्म फेस्टिवल 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो यह मिला है आपको टाइडेन को। किसको? टाइडेन को यह दिया गया है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो जम्मू कश्मीर जो हाई कोर्ट है इसका नाम बदलकर जम्मू और जम्मू सॉरी जम्मू और कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट, ये जो है तीन नाम को यहाँ पर जम्मू और कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट ये रखा गया है। ठीक, ऑप्शन आपका बी जो है वह सही है। चलिए अगला पॉइंट देखा जाए हम लोग का अठासी नंबर प्रश्न है कि प्रतिवर्ष नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो नेल्सन मंडेला जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये आपको मनाया जाता है अठारह जुलाई को। अगला प्रश्न यहाँ पर हम लोग का है कि हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस शहर में भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान अनुसंधान केंद्र बनेगा? तो डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र जो बनेगा वह बनाया जाएगा पटना में। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व दानिश सिद्दीकी का निधन हुआ, वह थे। तो जो दानिश सिद्दीकी थे वो कौन थे? तो वह थे आपके पत्रकार। अगला पॉइंट देखिए, प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? तो यह जो न्याय दिवस है ये सत्रह जुलाई को मनाया जाता है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस शहर में भारत की पहली पौड टैक्सी चले? यहाँ पर भारत की पहली, यहाँ पर घोषणा हाल हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार अनुसार किस शहर में भारत की पहली पौड, यहाँ पर पॉड टैक्सी चलेगी? यहाँ पर पॉड टैक्सी कोई टैक्सी का प्रकार है, तो यह चलेगी किस शहर में चलेगी? तो यह नोएडा में चलेगी। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे मनमुन, यहाँ पर मन ममनून मन सॉरी यहाँ पर ममनून हुसैन का निधन हुआ है, तो वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो वह पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे। अगला पॉइंट है कि हाल ही में इजराइल में दूतावास खोज खोलने वाला पहला खाड़ी देश कौन बना है? तो यह जो खाड़ी देश बना है वह है आपका यू ई यू ई ए। ठीक, यहाँ पर आपका राइट आंसर जो बी हो जाएगा। ठीक, अगला पॉइंट है कि किस राज्य की सरकार ने इलेक्ट्रिक, किस राज्य की सरकार ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना लॉन्च की है? तो यह जो लॉन्च किया गया है कर्नाटक के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता सत्रह प्रतिशत से बढ़ाकर कितना प्रतिशत किया? तो यह महंगाई भत्ता सत्रह से बढ़ाकर अट्ठाईस प्रतिशत कर दिया गया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत का पहला ग्रेन एटीएम, ग्रेन एटीएम किस शहर में खुलेगा, खुला है? पूछा जा रहा है कि खुला है, तो यह किस शहर में खुला है? गुरुग्राम में खुला हुआ है। अगला पॉइंट देखिए, प्रतिवर्ष विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है, तो विश्व युवा कौशल दिवस पंद्रह जुलाई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एनटीपीसी को किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित करने की मंजूरी मिली है? तो यह जो मंजूरी मिला है राजस्थान में मिला है। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर हम लोग का तीन सौ नंबर प्रश्न है कि हाल ही में ओलंपिक में जिम्नास्टिक के जज चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो वह पहले भारतीय जो है दीपक कबरा बने हैं। ठीक, राइट आंसर दीपक कबरा हो जाएगा। और भी यहाँ पर प्रश्न है एक सौ तीन सौ एक है कि हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस देश को वर्ष 2023 के बी डब्ल्यू एफ सुदीरमन कप की मेज़बानी मिली, तो यह किस देश को मिली है? यह मिला है चीन को। ठीक, राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोगों ने 300 जो हम लोग का 100 जो टारगेट था एक सेट का, तो इसमें हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। और जो आपका सेट चार आएगा स्पीडी का, तो उसमें हम लोग 301 से 304 तक जो है, जो 400 तक, यानी कि 300 से लेकर 400 तक हम लोग प्रश्नों को देखेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।